जनपद फर्रुखाबाद के थाना कमालगंज के सामने खड़ा ये परिवार गांव कैटहा का रहने वाला है, जिस पर चुनावी रंजिश को लेकर दबंगों ने हमला बोल दिया। इतना ही नहीं, दबंगों ने घर में बैठी महिलाओं पर हमला बोलते हुए उनके साथ जमकर छेड़खानी की। इस मामले में दलित पीड़ित ने दबंगों के खिलाफ थाने में तहरीर दी।
नाम है तुम्हारा?
संतराम सर।
संतराम। कहाँ के रहने वाले हो?
कहटा के सर।
कहीं के। क्या घटना घटी तुम्हारे साथ?
घटना के हम बी टी सी का चुनाव लड़े सर, एस सी सीट थी, एस सी से दोबारा सामान्य हुई और गोरेलाल मेरे विरोध में खड़े थे, जीते गोरेलाल हैं सर मेरे साथ, फिर भी विरोध कर रहे हैं। मेरा मकान भी गिरा दिया और मेरे साथ मारपीट, मेरे औरतों के साथ छेड़छाड़ की है सर। और प्रधान उसमें रघुनाथ साकिरकार है, के पी सिंह भी साकिरकार और अन्य साथी सभी लोग हैं सर।
नहीं, तुम्हारे घर में कब चढ़ाई करी है?
आज छः बजे सर।
सुबह छः बजे?
हाँ, सुबह छः बजे।
तो महिला के साथ क्या हरकत करी है?
महिला के साथ ब्लाउज पकड़ के छः पकड़ के खींच दिया और उसके एक लात मारी है सर।
मतलब छेड़खानी करी महिलाओं के साथ में?
महिलाओं के साथ।
थाने में तहरीर दी है?
हाँ, थाने में तहरीर दे, दे चुका हूँ, चौकी पर भी शिकायत कर दी है इसकी सर।
तो शिकायत कर दी है।
हाँ।
मतलब आप लोग वाल्मीकि हैं?
जात के वाल्मीकि सर, मेरी एक अकेली बकरी, मेरे कोई कहने वाला नहीं है सर।
नहीं, वो लोग कौन है?
वो लोग जात के ठाकुर हैं और बात हम है सर।
मतलब वे लोग ठाकुर लोग हैं?
हाँ, ठाकुर लोग हैं सर।
तो उन्होंने चढ़ाई कर दी है?
हाँ, चढ़ाई सर, वो अपने बच्चों और सभी साथियों को लेकर आए सर मेरे ऊपर अकेले, और अत्याचार। उनका जो केपी का लड़का अंकित था वो उसके हाथ में कट्टा था, उसने मुझको बहुत दूर तक खदेड़ा। मैं मकाओं में छिपके सर निकले हैं वहाँ से।
क्या नाम है अम्मा तुम्हारा?
किरण।
किरण। कहाँ कराती हो?
कैंटा।
क्या घटना घटी तुम्हारे साथ?
हमारे साथ ले लिया बी टी सी में खड़े हुए साहब, इसीलिए ठाकुर लोगों ने राजनीति इकट्ठी होकर खेली है कि मेरा मकान न्यास भरी थी सर।
बी टी सी में कौन खड़ा हुआ था?
संतराम।
संत आपके लड़के हैं?
हाँ।
तो फिर क्या हुआ, चुनाव जीत के हार गए?
हार गए, हार गए।
फिर
मैंने सभी से हाथ जोड़ के प्रार्थना की हमने, सर हमारा लड़का हार गया, आप साहब आप लोग माफ़ कर दीजिए। माफ़ करने के साहब मेरी कोई लड़के की गलती नहीं थी साहब, हरिजन सीट थी तो इसलिए खड़ा हो गया। मैंने कहा साहब आप लोग ऐसी पहले से बता देते तो हम बैठा लेते लड़के।
नहीं, तो आप लोग वाल्मीकि हैं?
वाल्मीकि हैं,
उन लोगों ने हमला किया, वो लोग कौन है?
ठाकुर हैं, बाथम है,
तो वो कितने कितने लोग आए थे हमला करने के लिए?
करीब साठ सत्तर आदमी थे सर।
क्या थे उनके हाथ में हथियार?
बेलचा थे, चौरे थे, लाठी डंडे थे, और एक के तमंचा एक में हाथ में था।
तमंचा वगैरह थे? तो मतलब घर में घुस के छेड़खानी भी की गई है?
हाँ, अंकित लड़का है, उसने तमंचा से छेड़खानी की है
नहीं, अंकित ने क्या किया, किसके साथ छेड़खानी की?
छोटी बहू के साथ मेरे।
छेड़खानी की उसने?
हाँ, थाने गए, जब तलक थाने आए तब तलक उनने सब सालों बिगाड़ डाला, सब भाग गए करके।
थाने गई थी? बोलो भाग गए? पहले भी हमला कर चुके हैं?
पहले पहले भी हम वो करते तो रहे, मगर हम जब तलक हम ये बात समझ नहीं पाए कि ये लोग मीटिंग करके ये मेरे घर पे छः बजे घुस जाएंगे।
हम्म।
हाँ,
तो मतलब ये पहले भी घुसे आज?
पहले आए थे तो हम लोग सभी लोग थे तो कोई वो नहीं, और बाद में आए तो एकदम छः बजे आए, हम लोगों ने कोई जान ही नहीं पाई, कोई टट्टी जाता था, कोई कहीं जा रहा था लेटरिन, तो कोई किसी ने जाना नहीं, एकदम अचानक सभी लोग घुसे आए, सबने मेरे साथ।